मालिक, थोड़ा से वक तोर दे दे तो मालिक, मैं आपके सारे पैसे ब्यास समेथ दे दूना पैसान के तब पतो ना, पर ब्यास तो आज वापसी लेक रहूंगो और कहीती ना, तेरी खाल देड़ दूगो पर दो जे पूखँआ प्राइब। पिल्दा पूखँची ना झाल काईब। जयोगो पिल्दा पूजगो अरा बेटा तु कोलिज जा हेत को काम तो मैं देख लूंगा हूँ अरा बेटा तु कोलिज जा हेतन को काम तो मैं सभाड़ दोंगो कैसे चल जाओं कोलिज पापा हम तहीं तने जिनते कहरों में स्पुराणी मोट साहिल दिवाद कोलिज में जानेगी निया परना हमने सोच कोलिज में एडविशन करवाजी छोरा कलेक्टर बन जाग जाग पाई साइकल भी ना दया है जारी हो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो, कर दो कर दो कर दो, कर दो कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, क्योंतो, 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 क्योंतो लगता है अज मालिक साथ घर पे नहीं है अरे दरवाजे किसने बंद कर दिये सारे खिड़कीन में ते निकलना पड़ रहो है हाँ भाई तू कैसे मालिक मालिक मुझे कुछ पैसो की जरूरत है महरबानी करके कुछ मदद कर देते तो अच्छा होता ना मैं किसी पैसान करेंगरू ना किसी की मदद करेंगरू नेरे को अपने पैसान को ब्याज चाहिए खरो पांस टका मालिक मैं आपके पैसो और ब्याज बहुत जल्दी वापिस कर दूँगा सोच ले, पाईसान को ब्याज ना मिलो ना, तेरी चमड़ी तार लूँगो, हाग को रूम है मालिक फिड़की में ते अंदर जा के पाईसा लिया, और कौपी में नाम से ड़वा दियो, जा जी मालिक अरे मेरी जूती बड़ी गंदी हो रही है मैं साफ कर देता हूँ, वालिक भाई भाई, तु यहां लग रहो, वहां तरे पापा के साथ क्यों को पापा गए पापा के रुक भाई, रुक कहाँ जा रहो है था कुछ दुर जा रहा हूँ ना भाई, महां जाने को कोई फायद हो ना है छोड़ते तु मुझ जानते वक्ट दो रहे ना भाई, अबर मिल बात तो सुन ले के सुन लूँ तेरे अंदर जो छो है ना वा कहीं ओर लगा मैनत कर कुछ बन के दिखा और जब जीए तु ठाक उर की सामने तेरे पापा की छाती चोड़ी हो जाई गर्वत है तेरी कोशिशे ही कामयाव होगी जब तेरी ये जिद आग होगी भूक देनी नाओं में दिया नाओं में दिया तेरे पीछे पीछे रास ते ये चलके बाहों के निशानों में ढलके भूंड लेंगे अपना जिया अपना जिया अपना जिया लमहों से आँख मिलाके रख दे जी जान लडाके तूटी शम सीरों से ही हो कर हर मैदान फतेर बंदिया हर मैदान फते अरका ही ती ना तेरी खाल धेर दूगो पापा मैं इस देश का फोजी हूँ और लोग मुझे रियल हीरो बुलाते हैं और मेरे होते हुए आपको कोई हाथ लगा दे ना पापा ना अब ठाकूर को सबक सिखाने का वक्त आ गया है ना बेटा ना माफ कर दे इसे जाने दे पापा आपकी इतनी घर चलते हैं तेरी मा तेरा इंतिजार कर रही होगी वैसे भी काफी दिन हो गया तेरे साथ खाना खाई चल बेटा मैंने वचन दिया भारत मा को तेरा शीष नहीं जुकने दूगा राम राम भाईयो बाईयो वीडियो अच्छी लगी होता है यह से लाइक करना शेर करना और कमेंट जरूर करना क्योंकि आपकी एक कमेंट की वज़े से ना हमें बहुत हिम्मत मिलती है अर अपने सारे फोजी भाईयान ना दिलते सलाम है और भाईयो अपनी नई वीडियो जल्दी आन वाली है तो बस प्यार बनाए रखना राम राम भाईयों